Hello everyone, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है मंडे के दिन का और अभी सुबह के लगभग ग्यारह बज गए हैं। तो अभी अभी जस्ट मैं आई हूँ अपना सारा काम ख़त्म करके और सबसे पहले अभी जितने भी दोपहर के काम स्टार्ट होंगे ना, उससे पहले मैं थोड़ा सा रेडी हो जाती हूँ, क्योंकि फिर अभी मैं बिज़ी हो जाऊँगी तो समय नहीं मिलेगा। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा मैं बालों को सुलझा रही थी और बाल इतने ज़्यादा उलझे हुए थे ना कि जब ज़्यादा उलझे हुए होते हैं बाल तो फिर मैं बालकनी में जा कर के सुलझाती हूँ, क्योंकि ना बहुत ज़्यादा फिर हेयर फॉल होता है। तो घर के अंदर ना फैले इसलिए मैं फिर बाहर जाऊँगी तो अच्छे से करूँगी। अभी मैं जल्दी जल्दी अपना काम चलाने वाला मैंने कर लिया है अपना काम और लंच वगैरह भी बनाना है, सब कुछ अभी काम बहुत ज़्यादा है। तो सबसे पहले डाल देते हैं कपड़े और कपड़े सूखते रहेंगे, बाकी काम फिर मेरे होते रहेंगे। तो यहाँ पे ना धूप इतनी ज़्यादा तेज़ हो रखी है, ऐसा लग रहा है जैसे गर्मी का मौसम आ गया। बारिश होती थी तो अच्छा लगता था, मौसम ठंडा रहता था और लगता था कि इस टाइम पे भी बरसात चल रही है, लेकिन अभी ना कुछ दिनों से बिल्कुल भी बारिश नहीं हो रही है, जिसकी वजह से धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो रखी है। तो कपड़े भी आज मैंने धुले थे, जो कि हाथ से ही धुले थे सारे कपड़े। ज़्यादातर मैं मशीन नहीं लगाती हूँ, वैसे जब बेडशीट वगैरह रहती है तभी मैं मशीन लगाती हूँ। बाकी मैं कोशिश करती हूँ कि हमेशा मैं हाथ से ही कपड़े धुलूँ। और बच्चों की ये वाली यूनिफॉर्म भी काफ़ी दिन से रखी हुई थी, तो इसको भी मैं नहीं धुली थी, तो वही मुझे अचानक से याद आया। और कल ये लोग फिर से ये वाला यूनिफॉर्म पहनेंगे, तो आज मैं इसको धुल देती हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, तो कपड़े भी जल्दी गंदे हो जाते हैं। तो बस यहाँ पे अभी डाल देते हैं सारे कपड़े। और इतना काम करते करते ना, जब मैं कपड़े यहाँ पे सुखा रही थी, इतनी ज़ोरों की धूप लग रही थी, लग रहा था कि कितना जल्दी मैं अंदर चले जाऊँ, क्योंकि ना आज थोड़ा सा लेट भी हो गया था मुझे ये सारा काम करने में। थोड़ा सा सुबह से ही लेट हो गया था। सुबह के जो काम थे ना वो धीरे धीरे करके देर होते गए, तो इसी कारण से अभी मेरा जो है लेट से ये सारा काम हो रहा, वरना दस बजे तक तो हो जाता था। आज थोड़ा सा लेट हो गया है। तो चलिए कोई बात नहीं, अभी कपड़े वगैरह डालने के बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में और मुझे बनाना है लंच। देर थोड़ी सी हो ही रही थी तो जल्दी जल्दी से हाथ चलाऊँगी तो जल्दी हो जाएगा सारा काम। और आज बेटे की फरमाइश थी मटर पनीर खाने की, उसको ना आ, कल से ही मन था, तो कल तो मैं नहीं बनाई थी। कल वैसे प्लान था कि मैं संडे को ही बनाऊंगी, वैसे जब जिस दिन छुट्टी रहती है ना उस दिन बच्चों के मन का ऐसा कुछ बना देती हूँ।
लेकिन कल नहीं बनाई थी। तो फिर आज मैं उसको प्रॉमिस की थी कि तुम स्कूल जाओ, स्कूल से जब आओगे ना तो लंच में मैं बना करके रखूँगी। तो यहाँ पे मैं जल्दी से लग गई हूँ मटर पनीर की तैयारी में। और सबसे पहले तो मैं मसाला रेडी करती हूँ मटर पनीर बनाने के लिए। और इसका मसाला तो मैंने कई बार आप लोग के साथ में शेयर भी किया है, जिसमें है प्याज, टमाटर। तो चार प्याज लिया मैंने, तो चार टमाटर भी लिया है। और आठ से दस कली लहसुन की, थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च दो से तीन, ये सारी चीज़ें मैंने काट करके और एक से दो चम्मच तेल में पका ली है, उसको फ्राई कर लिया है। और उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और बहुत थोड़ा सा नमक डाल दिया है और सारी चीज़ें मैंने पका ली हैं। तो ये देखिए, ये वाला मसाला सबसे पहले मैंने रेडी करके रख लिया है। जब ये प्याज टमाटर सॉफ्ट हो गया है तो इसको मैंने निकाल के प्लेट में रख लिया है ताकि ये ठंडा हो जाए। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसके बाद फिर हम इसको पीस लेंगे। तो ये मसाला मैंने कई बार शेयर किया है आप सभी के साथ में। ये जो मसाला है ना मटर पनीर का, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है इससे मटर पनीर। और आप इसे कोई भी सब्ज़ी में डाल सकते हैं। इस मटर पनीर के जो आ, सबसे ख़ास चीज़ है ना वो यही मसाला है। अगर ये मसाला बहुत अच्छा बन गया इस तरीके से ना तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपके जो मटर पनीर है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो बस ये मसाला मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। इसके बाद मैंने पनीर के क्यूब्स छोटे-छोटे काट लिए थे और आज मैं पनीर को फ्राई करके बना रही हूँ। तो ये ना मैं दोनों तरीके से बनाती हूँ, कभी-कभी मैं फ्राई करती हूँ, कभी नहीं करती हूँ, जैसा खाने वालों की पसंद होती है। तो बच्चे या फिर हस्बैंड दोनों लोगों में से किसी को अगर जो जैसे खाना होता है उस टाइप से फिर जब वो लोग बोलते हैं तो फिर मैं फ्राई कर लेती हूँ। तो आज फ्राई करके ही बनाने की डिमांड थी कि आज मम्मा आप ना पनीर को फ्राई कर लेना फिर बनाना। तो पनीर भी मैंने फ्राई करके रख लिया है। और चलिए अब मसाला को फ्राई करते हैं। जो मसाला हमने पीस करके रखा हुआ था तो यहाँ पे कढ़ाई में फिर से मैंने ऑयल गरम किया और एक चम्मच जीरा ऐड किया है। जैसे जीरा चटक जाएगा तो इसके बाद इसमें ये पिसे हुए मसाले ऐड कर देंगे। तो ये मसाले तो वैसे भी पके हुए हैं, लेकिन फिर भी इसको अच्छे से भी पकाना है तेल में। और यहाँ पे और कुछ सूखे मसाले जो भी ऐड करना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो मैं तो बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालती हूँ मटर पनीर में, बहुत सिंपल तरीके से ही मैं बनाती हूँ। सब्ज़ी जितनी ज़्यादा सिंपल तरीके से बनाओ उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने बस धनिया पाउडर ऐड किया है जो मैं घर पे बनाई थी, और हल्दी पाउडर, नमक और दो चम्मच के लगभग सुहाना मटर पनीर ऐड किया है। सुहाना मटर पनीर मसाला जो है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, फिर आपको कोई और मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद मसाले को मैंने पका लिया है। जब मसाले से ऑयल अलग होने लग गया है तो यहाँ पे हमने डाल दिया है मटर, ये फ्रोज़न मटर थोड़ा सा। और मटर को मैंने पहले से फ्राई नहीं किया था, ये ऐसे ही थे। इसको मैं मसाले के साथ में ही पका लूँगी लगभग एक से दो मिनट के लिए। तो मटर मसाले के साथ में अच्छे से फ्राई हो जाएगा, पक जाएगा। और इसके बाद फिर यहाँ पे पनीर ऐड कर देंगे, फ्राई किया हुआ पनीर। तो देखिए बस यहाँ पे झटपट से मेरी सब्ज़ी जो है अब लगभग बन ही जाएगी। और पनीर ऐड करने के बाद फिर से मैं इसको लगभग एक मिनट के लिए इसी मसाले में चला लेंगे, पका लेंगे। और फिर इसमें डाल देंगे गरम पानी। पानी एकदम से उबला हुआ होना चाहिए और गैस की फ्लेम को तेज़ रखेंगे। तो पानी जैसे ही इसमें हम ऐड करेंगे तो सब्ज़ी उबलना स्टार्ट हो जाएगी। बस दो मिनट तक इसको पकाएंगे और फिर यहाँ पर देख सकते हैं मटर पनीर की जो सब्ज़ी है ना वो बन चुकी है। बहुत जल्दी बनती है इस तरीके से सब्ज़ी जब हम बनाते हैं तो, और ज़्यादा टाइम नहीं लगता और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा बनती है। तो यहाँ पे मैंने निकाल लिया है इसे दूसरे बर्तन में, क्योंकि आयरन की कढ़ाई में मैं बना रही थी ना, तो जब भी आयरन की कढ़ाई में कोई भी खाना मैं बनाती हूँ तो बनाने के बाद तुरंत से मैं दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देती हूँ और उस बर्तन को रख दूँगी धुलने के लिए। तो देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है और बहुत ज़्यादा मसाला मैंने इसमें यूज़ नहीं किया है। और सब्ज़ी मेरी बन गई थी। इसके बाद मैंने थोड़ा सा रखा हुआ है चावल पकने के लिए। बच्चों को चावल बिल्कुल पसंद नहीं है और जब आरुष की फेवरेट सब्ज़ी बनती है ना तो उसको फिर चावल बिल्कुल पसंद नहीं आता, फिर वो सब्ज़ी और रोटी ही खाता है। तो मैं यहाँ पे ना रोटी बना रही थी, तीन से चार रोटियाँ मेरी बन गई थी क्योंकि बच्चों के आने का टाइम हो गया था। तो फिर मैंने सोचा मैं बना के रख लेती हूँ और सब लोग साथ में बैठ के खाना खाएंगे, क्योंकि बच्चे जब स्कूल से आते हैं ना इनको तुरंत से भूख लग जाती है। तो वही मैं रोटी बना ही रही थी, चार रोटी मेरी बन गई थी जैसे ही बच्चे आ गए। और आरुष ना आते ही सीधा किचन में आया, उसको पता था मम्मा आज क्या बनाई है, तो इसलिए स्कूल से आते ही वो सीधा किचन में गया और देखा तो मैं रोटी बना रही थी, तो उसने बोला मम्मा मेरे लिए पूड़ियाँ फ्राई कर दीजिए। तो रोटी जो चार मैंने बनाई थी उसको मैंने रख दिया साइड में और फिर मैं पूड़ियाँ फ्राई करने में लग गई हूँ। और फिर मैंने सबके लिए बनाई थी पूड़ियाँ ही। उसको ना पूड़ी के साथ में अच्छी लगती है इस तरीके की, कोई भी पनीर की कोई भी रेसिपी हो ना उसको पूड़ी के साथ में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो फिर यहाँ पे आ, हमारा जो लंच था वो हो गया है। और अभी ना शाम का टाइम है, शाम के लगभग छः साढ़े छः हो रहे होंगे। तो मैं आई थी यहाँ पे दिया बाती करने के लिए मंदिर के पास और मैंने देखा ना थोड़ा सा यहाँ पे गंदा हो गया था। वैसे तो सफाई होती रहती है लेकिन आ, कुछ दिन में जो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है ना उस तरीके का था। तो अभी इधर मैं ज़्यादा अच्छे से यहाँ पे सफाई कर भी नहीं पाई थी, इस चक्कर में भी थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया था। तो फिर मैंने सोचा मैं पहले मंदिर की सफाई कर लेती हूँ, इसके बाद फिर मैं दिया बाती करूँगी। और बस यहाँ पे मंदिर की सफाई की मैंने और जितना भी यहाँ पे बर्तन यूज़ में आता है ना, दीपक जलाने वाला और जल चढ़ाने वाला लोटा वगैरह, प्लेट वगैरह जो भी थी यहाँ पे, जो भी सामान रहता है तो सबको मैंने धुल लिया है। और प्लेट तो वैसे डेली यहाँ पे मैं चेंज कर देती हूँ, जो जिस प्लेट में दीपक वगैरह रखते हैं ना, वो वाली प्लेट मैं डेली चेंज कर देती हूँ। तो बस यहाँ पे ये सारा काम आ, मतलब मंदिर की साफ़ सफाई वगैरह करने के बाद और फिर मैं यहाँ पे शाम की दिया बाती कर देती हूँ। तो मंदिर में पूजा हो गई है और फिर रखी है जो बाहर में मेरी तुलसी माता, वहाँ पे भी मैं एक दिया जला दूँगी। शाम के टाइम पे ये काम मैं ज़रूर करती हूँ। जब भी संध्या बाती होती है ना, घर के मंदिर में दीपक जलाते हैं तो शाम को फिर यहाँ पे भी दीपक जला देते हैं एक। चलिए अभी तो ये सारा काम हो गया है, इसके बाद फिर मुझे करना है फिर से किचन में थोड़ी बहुत तैयारियाँ। तो अभी रात में तो मैं कुछ भी नहीं बनाऊंगी, कुछ भी नहीं का मतलब मैं सब्ज़ी नहीं बनाऊंगी। दोपहर की सब्ज़ी रखी हुई है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है तो बच्चे भी खा लेंगे और हस्बैंड को बहुत ज़्यादा भूख रहती नहीं है, क्योंकि दोपहर में जब इतना हैवी वाला खाना हो जाता है ना तो इस वजह से बहुत ज़्यादा भूख नहीं है। बच्चों के लिए रोटियां बना दूँगी, सब्ज़ी रखी हुई है। और ये जो सब्ज़ी मैं काट रही हूँ ना, ये सुबह के लिए है। और सुबह में वैसे तो मैं गिलकी नहीं बनाती हूँ, यहाँ पे मैं गिलकी कट कर रही थी, गिलकी जिसको नेनुआ कहते हैं। तो वैसे तो मैं सुबह में नहीं बनाती हूँ, लेकिन आज कोई सब्ज़ी नहीं थी, आज बस यही बस रखा हुआ था फ्रिज में, तो इसको मैं कट कर ले रही हूँ। और साथ में आलू ऐड कर दूँगी तो बच्चों के टिफ़िन के लिए फिर दिक्कत नहीं होगी, वरना इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी निकलता है ना, तो टिफ़िन में ले जाने में दिक्कत होती है, पानी पानी सा हो जाता है। तो इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा आलू ज़्यादा ऐड कर दूँगी और इसको ढक करके नहीं पकाऊँगी तो ये अच्छी बनेगी। और सब्ज़ी काट करके मैंने रख दिया है फ्रिज में, आलू में भी पानी डाल करके रख दिया है। और किचन में आई तो थोड़े से बर्तन रखे थे, इनको भी मैंने सेट कर दिया है सुबह के लिए, किचन मेरा खाली हो जाए। और यहाँ पर ना घी रखा हुआ था, कल जो मैं घी बनाई थी ना, ये ऐसे ही रखा रह गया था, इसके ऊपर मैंने प्लेट ढक दिया था, तो ये ऐसे ही कोने में रखा रह गया था और मैं इसको डब्बे में नहीं रखी थी। तो मैंने देखा ये थोड़ा सा जम गया था, तो मैं इसको वापस से थोड़ी देर के लिए मैंने गरम किया है ताकि घी अच्छे से पिघल जाए। तो फिर मैं इसको डब्बे में छान करके रख दूँगी। और ये देखिए ये घी ना, ये तीन बार का है, आ, मतलब तीन बार मक्खन निकाल करके फिर मैं पकाई हूँ। और लगभग ये आ, एक के जी से ज़्यादा ही है, आ, मुझे लग रहा है कि शायद डेढ़ के जी है, उसी के आसपास होगा। ये डब्बा एकदम से फुल हो गया है।
तो यहाँ पर अब रात के खाने की तैयारी हो रही थी, बच्चों को मैंने दे दिया है खाना और थोड़ा सा चावल बच गया था तो इसको मैं गरम करूँगी एक चम्मच घी डाल करके और फिर उसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे। जब जीरा चटक जाएगा तो इसमें चावल ऐड कर देंगे, बचे हुए चावल थे ये, और फिर इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो ये जो चावल है ना, जीरा राइस बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये जब बच जाता है तब मैं इस तरीके से फिर बनाती हूँ और खाने में भी ये टेस्टी लगता है। तो वही मैं यहाँ पे चावल को गरम कर रही थी और अन्या भी मेरे पास यहाँ पे खड़ी थी, वो कुछ मेरे से बात कर रही थी तो मैं उसी से बा, बात कर रही थी। और बच्चों का खाना पीना हो गया है, इनको टाइम से मैंने खाना खिला दिया है, सुबह स्कूल है इस वजह से। और किचन में जो भी काम रहता वो लगभग मेरा हो चुका है। बाकी जो साफ़ सफाई थोड़े बहुत जो बर्तन रहेंगे ना उसको मैं छोड़ दूँगी, फिर कल करूँगी। और चलिए फ्रेंड्स, ये व्लॉग आज का यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care.